Hello friend, 8G CLASSES में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम आप लोगों के लाए हैं Profit and Loss यानी लाभ और हानि से प्रश्न है दोस्तों। ये टाइप फोर है। इससे पहले दोस्तों मैं थ्री टाइप तक जो है अपने चैनल पर वीडियो अपलोड कर दिए हैं, टाइप वन, टाइप टू और टाइप थ्री। अगर आप नहीं देखें तो जाकर देखिए और अपना रिवीजन कीजिए, उसके बाद ही इसे देखिए दोस्तों, तो आप बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। आज का जो प्रश्न है दोस्तों, हम लोग कंसेप्ट मेथड से उसको सॉल्व करेंगे, आज कोई ट्रिक नहीं है। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट करें तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ऑन कर दीजिएगा। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन इस प्रकार है, 150 कलमें बेचने पर 30 कलमों के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ होता है, तो लाभ प्रतिशत ज्ञात करें। तो आप समझने का थोड़ा प्रयास कीजिए कि 150 कलमें बेचने पर यानी 150 कलम बेचा जा रहा है, 30 कलम का उसको लाभ हुआ है। यानी इस तरह आप इसको समझें दोस्तों कि 150 रुपया में किसी चीज़ को बेचा गया है और 30 रुपये का जो सो उसको लाभ हुआ है। तो 150 में बेचा गया और 30 रुपये का लाभ हुआ, इसका मतलब वो खरीदा कितना में था ये समझना आपको, यानी उसका कॉस्ट प्राइस क्या रहा होगा। तो आप एक चीज़ समझेंगे इसको कि 150 रुपये में बेचा गया और 30 रुपये का लाभ हुआ, इसका मतलब वो 120 रुपये में ख़रीदा होगा, 120 रुपये में ख़रीदा होगा और 150 रुपये में बेच दिया होगा, तभी तो उसको 30 रुपये का लाभ हुआ है। तो यहाँ से इसका कॉस्ट प्राइस जो निकला दोस्तों वो 120 रुपये, 120 रुपये में ख़रीद के 150 में बेच दिया और उसको जो है 30 रुपये का लाभ हुआ। तो इसमें लाभ प्रतिशत पूछा जा रहा है, तो आपको लाभ प्रतिशत कैसे निकालना है। कॉस्ट प्राइस हम लोग को पता चल गया कि सीपी इसका क्या है, तो ये इसका सीपी है दोस्तों। सीपी पता चल चुका है कि 120 है, प्रॉफिट कितना का हो रहा है 30 का, तो प्रॉफिट परसेंट आसानी से निकाल देंगे। तो कैसे निकालेंगे प्रॉफिट परसेंट दोस्तों, तो आपको पता होगा कि प्रॉफिट परसेंट निकालने के लिए प्रॉफिट को ऊपर लिखना है, कॉस्ट प्राइस जितने में वो ख़रीदा था, मैंने बताया कि 120 रुपये में ख़रीदा गया है और 30 रुपये का लाभ हुआ था, इसको 100 से मल्टीप्लाई कर देना है क्योंकि प्रॉफिट परसेंटेज निकालना है। अब यहाँ से दोस्तों, अब यहाँ से हम लोग अगर देखें एक शून्य एक शून्य यहाँ से कट रहा है और 3 से कटाएंगे दोस्तों 12 को तो 4 टाइम में कट जाएगा। अब 4 से जब कटाएंगे 4 1 टाइम में और 100 जो है 25 टाइम में कटेगा। तो दोस्तों यहाँ से जो निकल कर आएगा वो निकल कर आएगा 25%। तो ये जो है दोस्तों 25% जो है प्रॉफिट होगा।
तो आप इसे बेहतर तरीके से समझ गए होंगे कि एक सौ पचास रुपये में कोई चीज़ खरीद करके मतलब बेचा जा रहा है, एक सौ पचास रुपये में कोई चीज़ बेचा जा रहा है और तीस रुपये का लाभ हुआ, इसका मतलब वो खरीदा कितने में है, सी पी उसका क्या है, एक सौ बीस रुपये। अब सी पी एक सौ बीस हो गया, तीस का लाभ हो रहा है, तो यहाँ से प्रॉफिट परसेंट आसानी से निकाल लेंगे। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों वो होगा ट्वेंटी फाइव परसेंट। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन और एक देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी इस प्रकार है दोस्तों कि चौंतीस पुस्तकें बेचने पर एक दुकानदार को छः पुस्तकों के विक्रय मूल्य के बराबर हानि होती है। देखिए दोस्तों इस पर इस बार जो है हानि दे दिया है, तो हानि प्रतिशत ज्ञात करें। तो इसको भी आप ध्यान से समझेंगे कैसे हम लोग इसको आसानी वे में बनाएंगे। सबसे पहले आपको ये देखना है कि चौंतीस पुस्तकें बेचने पर एक दुकानदार को छः पुस्तकों के विक्रय मूल्य के बराबर हानि हो गया। यानी इसमें हानि कही जा रही है कि चौंतीस, मान लेते हैं कि चौंतीस रुपये में किसी चीज़ को बेचा जा रहा है दोस्तों, और छः रुपये का हानि हो गया। मान लेते हैं कि छः रुपये का उसको हानि हो गया है। चौंतीस में बेच के दोस्तों अगर छः रुपये का हानि हो रहा है उसके ऊपर, इसका मतलब वो ख़रीदा कितना में, आपको ये दिमाग लगाना है इसमें वो ख़रीदा कितना, यानी कॉस्ट प्राइस क्या रहा होगा। तो चौंतीस में बेचने पर आज छः का हानि हो गया, इसका मतलब वो ख़रीदा था फोर्टी में। आपको ये देखना है दोस्तों कि फोर्टी रुपया में कोई चीज़ ख़रीदा है, चालीस रुपये में किसी चीज़ को ख़रीद कर अगर उसे चौंतीस रुपया में ही बेच दिया गया तभी तो छः रुपये की हानि हुई। तो यहाँ से कॉस्ट प्राइस निकल गया इसका फोर्टी। आप समझ रहे होंगे कि कॉस्ट प्राइस कैसे फोर्टी हो गया। एक बार मैं फिर से बताता हूँ कि चौंतीस पुस्तकें बेचने पर यानी चौंतीस रुपये में बेच कर कर छः रुपया हानि कर रहा है, इसका मतलब वो खरीदा कितना में होगा, कॉस्ट प्राइस क्या फोर्टी रहा होगा। अब जब कॉस्ट प्राइस फोर्टी हो गया, हानि छः का हो रहा है, तो यहाँ से यानी लॉस परसेंट हम लोग हानि परसेंटेज निकाल लेंगे। तो हानि परसेंटेज कैसे निकालेंगे, तो मैं बता दूं दोस्तों कि जितने का हानि हुआ है, जैसे सिक्स रुपये का हानि हुआ है, कितने पर हानि हुआ, तो ये कॉस्ट प्राइस क्या था, तो फोर्टी। हमेशा जो है लाभ और हानि कॉस्ट प्राइस पर निकाला था दोस्तों, और इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देना है। अब यहाँ से जब हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे दोस्तों तो जो यहाँ से निकल कर आएगा, यहाँ से एक शून्य और एक शून्य कट जाएगा। उसके बाद दोस्तों टू से जब कटाएंगे तो टू टाइम में कटेगा, टू से इसको कटाएंगे तो फाइव टाइम में ये कटेगा, फिर टू से वन टाइम में ये कटेगा, सिक्स जो है थ्री टाइम में कटेगा। तो आप नीचे कुछ नहीं बचा। ऊपर में जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे दोस्तों, थ्री का फाइव में मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा फिफ्टीन परसेंटेज, यानी पंद्रह प्रतिशत आएगा दोस्तों। तो आप यहाँ से देखेंगे कि चौंतीस पुस्तकें बेचने पर छः पुस्तकें के विक्रय मूल्य के बराबर हानि हो रही है। इसका मतलब खरीदा कितना था, फोर्टी में खरीदा था और वह चौंतीस रुपये में ही मतलब बेचने की प्रयास कर रहा था, जिसके कारण से उसको छः पुस्तकों का हानि हो गया था। तो इस प्रकार हम लोग हानि परसेंटेज जब निकालेंगे दोस्तों तो यहाँ से फिफ्टीन परसेंट परसेंट जो निकलेगा, यही इसका जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे। इस वीडियो में इतना ही था दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।